Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, and this channel is exclusive for ICSE board students. और आपके लिए फिर से environmental application का एक simple chapter fuel wood crisis. हाँ, Environmental Applications के एक्सक्लूसिव वीडियोस मैंने आपके लिए अपलोड कर, ऑलरेडी कर रखे हैं। हाँ, ये वीडियोस आप चाहें तो लेसन के नाम के साथ बाय sir Tarun Rupani जोड़कर देख सकते हैं। मान लीजिए आपको पढ़ना है रिसोर्स यूज, बस टाइप करिए resource use by sir Tarun Rupani. हाँ, चैप्टर का नाम और आगे लिख दीजिए बाय sir Tarun Rupani और गूगल कर लीजिए, यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए, आपको मेरे बनाए लेसन वीडियोस मिलने वाले हैं। और आइए इस चैप्टर को फिनिश करते हैं। तो fuel wood मतलब लकड़ी जलाना, क्योंकि इसे कहते हैं जलावन वाली लकड़ी। तो इसका क्राइसिस मतलब इसकी कमी, क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे अभी भी घर हैं जहां पर चूल्हा नहीं है, जहां पर एलपीजी सिलेंडर नहीं है। तो वहां पर आप तो सुने ही होंगे गवर्नमेंट की उज्ज्वला योजना चल रही है, जिसमें गवर्नमेंट उन घरों को जिनके पास एलपीजी सिलेंडर नहीं है, सिलेंडर के लिए चूल्हा नहीं है, ये दोनों गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, वो भी सब्सिडाइज रेट पे, फ्री ऑफ कॉस्ट पे। पता है कि नहीं आपको? तो fuel wood crisis, जलाने वाली लकड़ी आज भी गांव के बहुत सारे लोग यूज कर रहे हैं। लकड़ी के, लकड़ी के, आ, आ, लकड़ी को जला करके अपना खाना गर्म करने के लिए, खाना पकाने के लिए। क्यों? ऑब्वियस बात है, गरीब हैं, उनके पास चूल्हा खरीदने के लिए या गैस सिलेंडर खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, तो इसीलिए वो लोग लकड़ी को इस्तेमाल कर रहे हैं। पर कौन सी लकड़ी जला रहे हैं? तो वो लकड़ी जो टुकड़ों में गांव में फेंकी पड़ी रहती है, पेड़ों के डंठल डालियां जो टूट जाती हैं, सड़ी गली पत्तियां होती हैं, इवन कावडंग भी जो होता है उसको सुखा देते हैं, उपले बना देते हैं उसके धूप में सुखा करके उसका इस्तेमाल कर लेते हैं। पर प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है, और क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं आइए एक एक करके समझेंगे और क्या उसका सोल्यूशन भी है। बात करते हैं fuel wood की। तो जब लकड़ी जलाने के लिए इस्तेमाल हो, एज अ फ्यूल इस्तेमाल हो, तो उसे कहते हैं वुड फ्यूल। और ये लकड़ी जो कि fuel wood है वो एक्चुअली में क्या है, एक बायोमास है, एक लिविंग मैटर है जो ड्राइड फॉर्म में है। भाई पेड़ का पार्ट थी लकड़ी, इसीलिए क्या नाम है, बायोमास। और किस लिए काम आती है? तो मैंने कहा fuel wood कुकिंग के काम आ रही है, हीटिंग के काम आ रही है, और तो और बहुत सारी जगहों पे स्टीम प्रोड्यूस करने के लिए, स्टीम इंजन चलाने के लिए, स्टीम टरबाइन चलाने के लिए भी काम आ रही है। अब आता है कि सर ये क्यों यूज हो रही है, तो मैंने पहले ही बताया कि ये fuel wood इजीली अवेलेबल है, बट क्योंकि इसकी शॉर्टेज हो रही है आजकल, ये फ्यूल वुड्स हम ज्यादा यूज कर रहे हैं। वैसे fuel wood का सबसे बड़ा एडवांटेज है कि रिन्यूएबल है, बट अगर इसका हम कंट्रोल्ड यूज करें तो लिमिटेड यूज करें, पर ये बहुत ज्यादा हम यूज हो रहे हैं क्योंकि पॉपुलेशन ज्यादा है, लोगों की नीड ज्यादा है और fuel wood का प्रोडक्शन का रेट कम है। नतीजा क्या हो रहा है, fuel वुड्स कम हो गए हैं, क्राइसिस हो गई है, दैट इज वाई। तो shortage of the fuel wood ये हो गया है और इसकी वजह से जो लोकल लोग हैं, जैसे गांव के लोग, आदिवासी लोग जो इसका इस्तेमाल करते हैं, वो जंगलों को काट रहे हैं, बुशेस को काट रहे हैं और इसकी वजह से डेजर्टिफिकेशन बढ़ रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अब प्रॉब्लम ये भी है कि ये fuel wood क्या बहुत अच्छा तरीका है बर्निंग का, कुकिंग का? जवाब है नहीं। तो क्या इफेक्ट होगा अगर हम fuel wood को यूज करते हैं? देखिए रूरल वुमेन्स का एक इमेज भी देना बना दिखेगा जिसमें वुमेन क्या कर रही है, घर में fuel wood को इस्तेमाल करके अपने खाने पका रही है। हाँ, आपने शायद टीवी में कभी ये सीन देखा हो। तो fuel wood एक बहुत ही कॉमन, एक बहुत ही common, most common cooking wood, cooking food का तरीका है। ये जो चूल्हा जिसे कहते हैं गांव में यूज करते हैं, या firewood स्टोव कहते हैं, इसका बहुत यूज होता है, पर ये हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। क्या प्रॉब्लम्स आती है देखिए, व्हाट आर द इफेक्ट, क्या हेल्थ का इफेक्ट पड़ रहा है। जो ये fuel wood जला रहे हैं उससे एक टॉक्सिक मटेरियल, एक पॉइजनस सब्सटेंस, एक जहरीला पदार्थ निकलता है, एक कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस। ये कार्सिनोजेनिक कैंसर प्रोड्यूस करने वाले सब्सटेंस को कहते हैं, कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस निकलता है जिससे लंग कैंसर तक हो सकता है। तो आप समझ सकते हैं लकड़ी जलाना, कभी आप, हाँ, बहुत सारे लोग जो यूपी बिहार के हैं वो लिट्टी चोखा जरूर बनाए होंगे लकड़ी जला करके या उपले जला करके। सोचिए कितना धुआं होता है उसमें, है ना? महसूस किया आपने? उस धुएं में आप आंखें देखते हैं कितनी पानी, आंख से पानी निकलता है। मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ ठंडियों में भी अगर आपने कभी कोई लकड़ी जलाई होगी, हाँ, हाथ सेकने के लिए, शरीर को गर्म रखने के लिए, तब भी बहुत पसीना, सॉरी, तब भी बहुत प्रॉब्लम हो रही होगी, सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम हो रही होगी, आंखों से पानी निकल रहा होगा, क्या कहते हैं? हाँ, तो ये ये जो वुड है बर्न करने के बाद बहुत जहरीली गैस निकलता है जो कि कैंसर कॉज कर सकती है। इवन एयर पॉल्यूशन का भी प्रॉब्लम आ जाता है। बहुत सारे लोगों के साथ तो हेल्थ हैजर्ड हो सकता है, हार्ट डिजीज हो सकती है, एस्थमा हो सकता है, आई इरिटेशन, स्किन इरिटेशन हो सकता है, दोनों आंखों में कैटरेक्ट तक हो सकता है, ये भी है। और smoke act as an ageing factor, ज्यादा स्मोक लेने से आप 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 और एज होने लगेंगे, ये नहीं मालूम था आपको? हाँ, तो ये है इंपैक्ट। तो एक तरह से सारा एडवर्स इंपैक्ट मैंने बता दिया fuel wood जलाने का रूरल वुमेन्स पे। अब इन्वायरमेंट पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा?
तो fuel wood जलाने से, मतलब लकड़ी जलाने से क्या होने वाला है? लकड़ी जलाने वाले उससे बहुत सारी लकड़ी चली जाएगी जंगलों की। अब जंगल कम होने लगेंगे, जंगल में रहने वाले एनिमल्स के हैबिटेट भी कम हो जाएंगे। अब सोचिए हम जंगल काट रहे हैं क्योंकि मुझे लकड़ी चाहिए खाना पकाने के लिए, समझ गए। और प्रॉब्लम क्या है? डिफॉरेस्टेशन आई थिंक सेम है, और सॉइल इरोजन। एक है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है, मतलब एनिमल्स का घर जा रहा है, पेड़ कटेंगे तो चिड़िया कहां घोंसला बनाएगी। जो एनिमल्स जो कि आर्बोरियल नेचर के होते हैं, अर्थात ट्री लिविंग एनिमल्स होते हैं, वो बेचारे कहां जाएंगे, है ना। हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, सॉइल इरोजन, और जब हम इनको बर्न करते हैं तो मैंने बताया कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज हो रही है। और तो और बहुत ज्यादा, यस बहुत ज्यादा जब ट्रीज रिमूव हो जाएंगी किसी एरिया से, जब वहां ट्रीज कम बचेंगी तो वहां पे ट्रांसपिरेशन नहीं होगा, नतीजा वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड की पॉइजनिंग का चांसेस बढ़ जाएगा, क्योंकि प्लांट्स तो नेचुरली क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव कर देते हैं। तो ये बहुत सारे कॉमन हैजर्ड्स हैं जो आपको भी पता है। आइए, क्या अल्टरनेटिव है, क्या इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता है? लकड़ी को छोड़ो के कुछ और जला सकते हैं गांव वाले? हाँ भाई जला सकते हैं। सबसे अच्छा एग्जांपल दूंगा कि अब वैसे तो मैंने कहा गवर्नमेंट ने उज्ज्वला योजना ऑलरेडी चालू कर रखी है। हाँ, मोदी गवर्नमेंट की एक योजना है उज्ज्वला योजना, जिसमें गांव वालों को या उन व्यक्तियों को जिनके पास चूल्हा नहीं है, सिलेंडर नहीं है, उनको दोनों चीज फ्री दे रही है गवर्नमेंट। तो तो एफिशिएंट वुड स्टोव बना लिया जाए, ऐसा लकड़ी का चूल्हा जो कि और एफिशिएंट है, इसे कहते हैं स्मोकलेस चूल्हा। नहीं सुना होगा नाम, ऐसे आजकल चूल्हे आ रहे हैं जिसको कहते हैं स्मोकलेस चूल्हा, इससे धुआं नहीं निकलता है। हाँ, स्मोकलेस चूल्हा है ना। और क्या कर सकते हैं, बायोगैस यूज कर सकते हैं। तो ये बायोगैस क्या होती है? अरे गोबर गैस, वो गैस जो गांव से, जो काउडंग विलेज में पाए जाने वाला एनिमल स्लरी, ह्यूमन वेस्ट, उसको सड़ा गला के जो जो गैस पैदा होती है उसे बायोगैस कहते हैं। गांव में तो बहुत इजीली अवेलेबल होता है। और क्या यूज कर सकते हैं, सोलर कुकर यूज कर सकते हैं, इवन काउ डंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके पैलेट्स बना सकते हैं, उसके उपले बना सकते हैं। काउ डंग को दीवारों पे देखा होगा आपने, थिप देते हैं ना, देखा होगा आपने ना, बस उसको सूख जाने पर बस उसका यूज कर लो। हम लोग उपला कहते हैं ना गांव में। या राइस हस्क भी इसके अवेलेबल हैं। गवर्नमेंट ने राशन में केरोसिन देना भी शुरू कर दिया गांव वालों को, सस्ते में केरोसिन को भी जला करके, केरोसिन स्टोव में जला करके भी यूज कर सकते हैं। तो ये कई तरीके हैं, मतलब अल्टरनेटिव है इसका मतलब, सिर्फ वुड नहीं है। अब आता है need for generating alternative to wood. क्यों? अगर आपने अल्टरनेटिव नहीं दिया तो एक दिन जंगल खत्म हो जाएंगे, आपके नेचुरल रिसोर्सेज बर्बाद हो जाएंगे, पॉल्यूशन हो जाएगा, एनवायरनमेंट खराब हो जाएगा। ओहो, लगभग सारे पॉइंट्स रिपीटेड हैं। आइए बात करते हैं क्या क्या अल्टरनेटिव्स है टिम्बर के बदले। टिम्बर मतलब वो लकड़ी जो बहुत सारे काम आ रही है। जैसे बात करते हैं टिम्बर बहुत यूज होता है बिल्डिंग के कामों में। आप देखिए कहीं पे बिल्डिंग बन रही हो, वहां लकड़ी के बड़े बड़े क्या बोलते हैं, बम्बूज लगे हुए हैं जिसपे लेबर चढ़ करके प्लास्टरिंग कर रहे हैं, देखा होगा आपने ना। या लकड़ी के ही क्या होते हैं, पट्टे लगे होते हैं जिसपे सीमेंट लगाया जाता है और जिसकी वजह से जमीन का आ, फ्लोर बनता है, टाइल्स बन, आ, आ, छत बनती है, रूफ बनती है, क्या कहते हैं। तो कहाँ यूज करना है टिम्बर का यूज का क्या कोई दूसरा ऑप्शन है? हाँ, टिम्बर के बदले क्या यूज कर सकते हैं, फैब्रिकेटेड कंक्रीट, पहले से बने बनाए कंक्रीट या स्टील के यूनिट यूज कर सकते हैं। और क्या यूज कर सकते हैं, आजकल डोर्स एंड विंडोज पैनल्स सब बन रहे हैं, किसके, मेटल के बन रहे हैं। हाँ, आपके घर में जो डोर विंडो है वो एक्चुअली मेटल का नहीं है, पर अब जो नए मॉडर्न हॉल्स बन रहे हैं वो मेटल के बन रहे हैं। एल्यूमिनियम की फ्रेम्स वाले खिड़कियां आ रही हैं। आपके स्कूल की खिड़कियां शायद नई अगर होंगी तो एल्यूमिनियम की फ्रेम की बनी होंगी, खूबसूरत लगती हैं, डिजाइन अच्छी लगती है, और और लकड़ी भी नहीं यूज हो रही है तो लकड़ी कटने का भी डर नहीं है। और क्या कर सकते हैं, पॉलीविनाइल डोर्स आ रहे हैं आजकल, डोर्स जो आ रहे हैं वो फाइबर के आ रहे हैं, प्लास्टिक कोटेड डोर आ रहे हैं, पॉलीविनाइल के डोर्स आ रहे हैं, ठीक है। रेलवे में पहले स्लीपर्स जो हुआ करते थे वो लकड़ी के होते थे, आजकल कंक्रीट के स्लीपर्स हैं। जो दो रेलवे की पटरियां आपको दिखती है उनके बीच में ऐसे स्लीपर्स लगे होते हैं, इसे स्लीपर्स कहते हैं। ये रेल के ट्रैक्स को, पटरियों को क्या करता है, होल्ड करके रखता है, नाम है स्लीपर्स। किसके यूज हो रहे हैं, कंक्रीट के यूज हो रहे हैं। फर्नीचर इंडस्ट्री में भी आजकल आयरन के, स्टील के, प्लास्टिक के फर्नीचर यूज हो रहे हैं। आपके घर में तो प्लास्टिक की नीलकमल की चेयर होगी ही होगी, क्या कहते हैं। इवन स्कूल्स में भी यूज हो रहा है। आजकल फर्नीचर दूसरे इको फ्रेंडली मटेरियल से भी बन रहे हैं। अब पेपर की बात करते हैं, पेपर के लिए भी लकड़ी बहुत चाहिए होती है, आपको तो पता ही है, वुड पल्प चाहिए होता है पेपर के लिए। नहीं, आपको और दूसरा रास्ता बताता हूं। अब आप यूज कर सकते हैं बैगीज का। ये बैगीज कहां से आता है? देखिए जो शुगर केन है ना, गन्ना है ना, गन्ने का रस निकालने के बाद जो बचता है, गन्ने का रस निकाल दो, कुछ तो बचेगा रस निकालने के बाद, हाँ अरे वही, उसका नाम है बैगीज, उससे पेपर बन सकता है। मार्श रीड, ये समुद्र में पाए जाने वाले, रिवर बॉडीज में पाए जाने वाले वाइल्ड प्लांट्स होते हैं, ये ये वाइल्ड वाटर प्लांट्स होते हैं, इनका यूज कर सकते हैं, ठीक है ना, इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, इनको बीट करके पेपर बनाया जाता है। और यहाँ तो रिसाइकलिंग ऑफ पेपर, आपके घर में जो पुराने रद्दी पेपर है वो कबाड़ी वाला ले जाता है, वो यहाँ यह इस्तेमाल होता है। अब आता है कॉज ऑफ डिफॉरेस्टेशन, मतलब जंगलों का कटना। वैसे तो किसी भी देश में, किसी भी देश में 33% ऑफ लैंड क्या होनी चाहिए, अंडर फॉरेस्ट होनी चाहिए। आजकल हमारे देश में कितनी है लैंड? हार्डली 11%। अब आप समझ लीजिए सिर्फ 11% जमीन, मतलब हम बहुत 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 कम फॉरेस्टेड हैं, इसीलिए तो पॉल्यूशन बढ़ रहा है, इसीलिए तो एनवायरनमेंट हमारा खराब हो रहा है। अब क्या कारण है, क्यों जंगल कट रहे हैं? इंडस्ट्री बढ़ाने के चक्कर में कट रहे हैं। हम तेजी से इंडस्ट्रीज को फैला रहे हैं, इंडस्ट्रीज के लिए चाहिए लैंड, तो जंगलों को काटते जा रहे हैं। खेती वाली जमीनों के लिए भी चाहिए लैंड, जंगलों को काटते जा रहे हैं क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है। अर्बनाइजेशन के लिए, मतलब शहर बढ़ते जा रहे हैं, गांव छोटे होते जा रहे हैं, तो हम गांव की एरिया तक बढ़ते जा रहे हैं। देखिए इमेजिन करिए, अगर आप शहर में रहते हैं तो आपको यकीन होगा कि आप आउटर साइड में निकलेंगे, देखेंगे दूर दूर तक लोगों के घर बने हुए हैं। तो अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, फॉरेस्ट की लैंड खत्म हो रही है, लोग शिफ्टिंग कल्टीवेशन कर रहे थे, स्लैश एंड बर्न कर रहे थे, जो जो आदिवासी या ट्राइबल्स लोग रहे थे उनकी वजह से भी जंगल खत्म हो रहे हैं। हमारी माइनिंग एक्टिविटीज बढ़ गई हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत तेजी से डेवलप हो रहा है, नए रोड्स बन रहे हैं, नए ब्रिजेस बन रहे हैं। आखिर वो रोड ब्रिज कहाँ बन रहे हैं? आप देखिए कितने जबरदस्त हाईवेज बन गए, किसी भी शहर में जाना हो आज बड़ा आसान है। तो एक अच्छी चीज तो है कि देश के लिए हाईवेज बन गए हैं, नए रेलवे लाइंस बन गए हैं, ट्रैक्स बन गए हैं, दूर दूर तक जाना आसान हो गया। पर बुरी चीज क्या है, आपका इसको बनाने के चक्कर में एक बहुत बड़ा लैंड एरिया क्या हो गया है, जहां पहले कभी खेत हुआ करते थे, कभी पेड़ हुआ करते थे, कट गए हैं वो सब, खत्म। तो ये भी है प्रॉब्लम। कहते हैं ना हर चीज के दो पहलू होते हैं। तो अच्छी चीज ये है कि आपको रोड मिल रही है, आपको चौड़ी चौड़ी सड़कें मिल रही है, फोर लेन सिक्स लेन मिल रहा है। पर बुरी चीज क्या है कि सारे जंगल के चक्कर में गए, तो लैंड खत्म हो रही है। अब डिफॉरेस्टेशन को रोकना है तो एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि हर हर डे 90 एकड़, कितना, हर दिन 90 एकड़ ऑफ फॉरेस्ट खत्म हो रहे हैं। इमेजिन करिए मैं कितने बड़े कितने बड़े लैंड की बात कर रहा हूं, कितने बड़े एकड़ की बात कर रहा हूं। तो अगर जंगल रोकना है तो सबसे पहला तरीका है अफॉरेस्टेशन करिए, मतलब पुनर् फिर से फिर से पेड़ लगाइए, फिर से जंगल लगाइए। जहां पहले जंगल थे वहां जंगल लगाइए, लोगों को प्रेरित करिए, समाज को प्रेरित करिए, कम्युनिटी को प्रेरित करिए जंगल लगाने के लिए। फॉरेस्ट ज्वाइंट फॉरेस्ट प्रोग्राम चलाइए जिसमें रूरल एरियाज को, आदिवासी को अपने प्रोग्राम में जोड़िए, उनको भी फॉरेस्ट का बेनिफिट दीजिए। इसका नाम रखा गया ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट। वो लोग जो फॉरेस्ट के आसपास के रहने वाले विलेजर्स हैं, कम्युनिटी वाले हैं, उनका साथ लीजिए, इसका नाम है। और क्या करिए, स्लैश एंड बर्न को रोकिए, वन महोत्सव को स्प्रेड करिए। आइए समझते हैं अब कम्युनिटी फॉरेस्ट्री, मतलब समाज के लोगों को फॉरेस्ट्री से जोड़ना। ये एक तरह की फॉरेस्ट्री है जहां लोकल लोगों को जो फॉरेस्ट के आसपास रहते हैं उनको फॉरेस्ट मैनेजमेंट में मदद लेना, उनका बताना। इसके लिए लोकल कम्युनिटीज को क्या करना चाहिए, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ मिल जाना चाहिए, ठीक है ना। अब कम्युनिटी पार्टिसिपेशन से क्या होगा, लोगों के अंदर विश्वास जगेगा, उनको लगेगा कि ये जंगल हमारा है, तो वो खुद जंगल को कटने से रोकेंगे। और तो और एक अच्छा हेल्थ केयर डेवलप होगा लोगों का, लोगों को खुद को रोजगार मिलेगा। क्योंकि याद रखिए गांव वाले जो जंगल के आसपास रहते हैं, आदिवासी हैं, वही जंगलों को बचाने का टेक्निक भी जानते हैं। अगर कोई बाहरी व्यक्ति जंगल काटने आ रहा है तो उनको पता है कि कौन जंगल में आ रहा है। They they are very clever, उनको सब पता है जंगलों में कौन जानवर कहाँ रहता है, किस तरीके से उस जानवर को पकड़ा जाता है, क्योंकि वो वहीं रह रहे हैं, वो उन्हीं के बीच रह रहे हैं ना, है कि नहीं है? तो इसीलिए वो अच्छे से जानते हैं।
तो अगर उनकी मदद ली जाए तो जंगलों को बचाने के लिए तो जंगल कभी नहीं कटेंगे। अब आते हैं JFM, joint forest management. Again ये फॉरेस्ट को संभालने का एक कंबाइंड तरीका है, ये एक मॉडल है जिसमें लोकल लोगों को इन्वॉल्व करेंगे प्लानिंग में और फॉरेस्ट के कंजर्वेशन प्रोग्राम में। मान लीजिए एक एरिया है जंगल की जिसमें बहुत सारे पेड़ लगे हुए हैं, वाइल्ड लाइफ है, तो उसको बचाने के लिए कॉमन लोगों को, वही आसपास के लोगों को एम्प्लॉय करेंगे, उनको काम पे रखेंगे और उनको फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स का फायदा देंगे। भाई जंगल से जो फल फूल निकल रहे हैं आप लोग ले लो, पर जंगल की रक्षा आप ही लोग करो। अब सोचिए वो गांव वाले, वो आदिवासी खुश नहीं हो जाएंगे कि उनको कुछ तो मिल रहा है बदले में। देखिए इसका नाम है क्या, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट। ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है क्योंकि लोकल लोगों को उस जगह का नॉलेज है, वो उस रिसोर्सेज का बेटर यूज जानते हैं, इससे क्वालिटी ऑफ लाइफ भी इंप्रूव होगी और तो और जंगलों को कटने से रोका जा सकता है, अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। ये वाला पॉइंट तो आपने फिर से देखा कि उन लोकल लोगों को ट्रेडिशनल नॉलेज होती है, कंजर्वेशन के बेटर टेक्निक्स मालूम होते हैं क्योंकि वो वहीं रह रहे होते हैं। नेक्स्ट है एडवांटेज भी मैंने कहा, लोकल लोगों को काम मिलेगा तो लोकल लोग झगड़ा नहीं करेंगे। जब उनका पेट भरेगा लोकल लोगों का, उनकी जरूरत पूरी हो जाएगी उसी जंगल से जहां वो रह रहे हैं, उसके जिसके आसपास वो रह रहे हैं, तो वो क्यों जंगल काटेंगे, क्यों वो लकड़ियां चुराएंगे, क्यों वो जानवरों को मारेंगे, क्यों वो इलीगल हंटिंग करेंगे? नहीं करेंगे। जब आप ही उनको क्या करेंगे, यस फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही उनको क्या करेगा, अपने यहाँ काम पे रख लेगा, उनकी मदद से ही क्या करेगा, जंगलों की रक्षा करेगा, वाइल्ड लाइफ की रक्षा करेगा, जंगल कटने से रोकेगा। बदले में उसे क्या देगा, जो फॉरेस्ट में मिलने वाले पदार्थ हैं, अब पेड़ों से निकलने वाले फल है, लकड़ियां हैं, fuel wood है, वही उनको दे देगा फ्री में, वो लोग भी खुश, दोनों काम का हो गया। सोशल फॉरेस्ट्री मतलब जो वेस्ट लैंड्स है, ऐसी जमीनें जहां पर कुछ उग नहीं रहा है, जिसको कोई खेती बाड़ी जहां नहीं कर रहा है, उन बंजर जमीनों पे, उन कॉमन लैंड्स पे जो सरकारी लैंड्स है, वहां पर गांव वालों की मदद से, खास करके रेलवे के किनारे की जमीन, रेलवे के आसपास की खाली जमीन या रोड साइड के किनारे की जमीन पे क्या कर दिया जाए, जंगल लगाया जाए, जंगल लगाया जाए, पेड़ लगाया जाए। इसका नाम है सोशल फॉरेस्ट्री। फायदा क्या है, अब और, और लकड़ी चाहिए उन लोगों को, fuel wood चाहिए तो उसके लिए मिल जाएगा, और वो वेस्टलैंड भी क्या हो जाएगी, इंप्रूव हो जाएगी, इससे सॉइल की और उस एरिया की फर्टिलिटी भी इंप्रूव हो जाएगी। एक आता है एग्रो फॉरेस्ट्री, मतलब किसान खेती बाड़ी भी करे, अपने फार्मलैंड्स को भी खेती बाड़ी करे, साथ में क्या करे, एग्रीकल्चर के साथ साथ फॉरेस्ट्री भी करे। मतलब ऐसे ट्रीज लगाए, ऐसे प्लांट लगाए जो जंगल के रूप में भी रहे। इससे किसान के सॉइल की उपजाऊ शक्ति बढ़ेगी, उसको fuel wood चाहिए होगा वो मिल जाएगा, और साथ में वो एनिमल हस्बेंड्री भी कर पाएगा। तो इस तरीके की फॉरेस्ट्री को कहते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री। इससे क्या होगा, फॉरेस्ट पे उसका डिपेंडेंस कम रहेगा। जब उसको बड़ी लकड़ियां चाहिए रहेगी तो अपने ही बड़े बड़े पेड़ है उनसे उसको लकड़ियां मिल जाएंगी। फार्म के लिए इक्विपमेंट्स बनाना होगा तो उसके लिए पॉसिबल हो पाएगा।
आइए, बैरियर्स, क्या प्रॉब्लम है? तो कम्युनिटी फॉरेस्टिंग के अंदर आपने देखा एग्रो फॉरेस्ट्री हो सकती थी, सोशल फॉरेस्ट्री हो सकती थी, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट हो सकता था। तो ये सब फॉरेस्ट कम्युनिटी के लोग वही सब कर रहे थे, पर क्या इतना आसान है? नहीं नहीं, कुछ प्रॉब्लम्स तो है। पहली प्रॉब्लम है लैंड ओनरशिप की है कि जमीन किसकी है, आपस में झगड़ा चलता रहता है तो वो जमीन क्या हो जाती है, हाँ, उस जमीन में खेती बाड़ी भी नहीं हो पाती है, ना जंगल उग पाता है, जमीन बर्बाद की बर्बाद रह पाती है। कई बार पैसों की समस्या आती है, क्योंकि जमीन में अगर कुछ करना है, फॉर एग्जाम्पल जंगल लगाना है तो पैसे चाहिए, अरे भाई बीज चाहिए, केयर चाहिए, फर्टिलाइजर चाहिए, तो वो, वो समस्या है। और समस्या है नॉलेज की समस्या है, हो सकता है हमारे पास प्रॉपर नॉलेज ना हो। मार्केट की समस्या है, हमारे पास प्रोडक्ट तो है, बेचने के लिए मार्केट जाने के लिए नहीं समस्या है। कमाई की समस्या है, और समस्या है इलीगल हार्वेस्टिंग की, मतलब बेईमानी से जंगली को कट कर देना या इलीगल तरीके से पोचिंग कर देना, ये एक बहुत बड़ी समस्या है। So this brings to the end of the chapter fuel wood crisis. और लेसन्स के लिए, हाँ, मैं सिर्फ और सिर्फ मेरे सुपरस्टार्स के लिए, आपके लिए लेसन वीडियोस बना रहा हूं। ये एक्सक्लूसिव वीडियोस है, कहीं भी किसी भी और जगह पर ये उपलब्ध नहीं है, पर आपने कहा मैंने बनाया, तो बस एक रिक्वेस्ट करूंगा अपने फ्रेंड्स क्लासमेट्स को प्लीज इसको जरूर शेयर करिए जिन्होंने Environmental Application रखा है, क्योंकि ये डेडिकेटेड वीडियो है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेसन वीडियोस में। सिर्फ चैप्टर का नाम लिखिए और आगे सर्च कर दीजिए बाय sir Tarun Rupani लिखकर। Bye, take care.